पंजाब के चीफ मिनिस्टर के बारे में कहा, उनको कहा, कि भगवन मान जी, पंजाब को रिमोट कंट्रोल से नहीं चलने दीजिए. ये मैंने मामूली बात नहीं कही है. सबसे पहले मैं आपको, मैं पंजाब के चीफ मिनिस्टर से कहना चाहता हूँ, कि आप मेरे साथ लोकसभा में बैठे थे, आप में और अर्विंद केजरिवाल जी में बहुत फरक है. आपकी मैं रिस्पेक्ट करता हूँ, मैं कॉंग्रेस पार्टी के स्टेट से कह रहा हूँ, मगर पंजाब को बिल्ली से नहीं चलाना जाया चाहिए। मैं आपको बताता हूँ, मैं क्यूं कह रहा हूँ, एक कार्यकरता है, सड़क पर मेरे साथ चल रहे थे, मैंने उनसे पूछा क्या हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा हूँ, मैंने का ठीक है, कॉंग्रेस पार्टी का है, मैं किसी और से चेक करता हूँ, सड़क पिसाइट पे किसान मिले, पहले मैंने उनसे खेती के बारे में पूछा, फिर मैंने पूछा, भहिया बताईए, यह आम आदमी पार्टी की नई सरकार आई है, इसने क्या किया, नहीं उसका जवाब था, कि यह रिमोट कंट्रोल सरकार है, मुझे अच्छा नहीं लगा, आम आदमी पार्टी से, कॉंग्रेस पार्टी पंजाब में लड़ेगी, हम आपको हराएंगे, वो अलग बात है, वो अलग बात है, मगर अगर एक किसान कहे, रिमोट कंट्रोल सरकार है, और मैं पूछू, रिमोट कंट्रोल मतलब और वो कहे, राघव चड़्डा, मतलब आर्सी, तो यह सही बात नहीं है, यहाँ पे, कॉंग्रेस पार्टी के नेता खड़ें, बैठें हैं, कि गुजरात में आपका पैसा, गुजरात के चुनाओं में इस्तिमाल किया जाए, गुजरात में अड़िटिस्मेंट्स दी जाए, आपके पैसे से, यह सही नहीं है, यह गल्ट है, यह पंजाब के लोगों का पैसा है, और मैं फिर से कहता हूँ, कि भगवन्त मान जी मुझे अच्छे लगते हैं, मगर पंजाब को पंजाब से चलाना चाहिए,